फ्रेंस वेलकम बैक तो माई योट्यूप चैनल मैं आज आपको डाजीन टैबलेट्स के बारे में बताने वाली हूँ डाजीन टैबलेट्स किस यूज आती है और आप इसको किस तरह से ले सकते हैं तो फ्रेंस आप इस वीडियो को पूरा देखेगा तब ही आपको पता चलेगा कि आपको ये किस तरह से यूज करनी है तो friends ये है डाजीन टाबलेट जो कि mainly यूज आती है गैस की प्रॉब्लम्स में अगर आपको गैस की प्रॉब्लम्स है आपको खटी रखारे आती है आपको अप्च है या आपके सीने में जलन हो रही है खाना खाने की वज़े से या कुछ ऐसा आपने खा लिया है जिसकी वज़े से आपको जलन हो रही है तब आप इस गैस की टाबलेट को यूज कर सकते हैं तो हम इसके इंग्रीडियंस देख लेंगे अब तो इसमें कौन-कौन से इंग्रीडियंस यूज कियाए है इसमें है आलूमिन यूम हईडूकसाइट जैल अलूमिन यूम सिलिकेट हाईड्रेट मैगनीशियूम यह जो टैबलेट हैं अलग अलग flavors में आती ये मिक्स फूट यलो तो अलग flavors में आपको ये मिल्कती है और इनका टेस्ट होता है वह बçar होता है वह इस अपनाे न होता है कड़वा Haiti कैंडी होती है उस तरह होती है याप तो आसे चूज़क नहीं थैंब है ज आप रहे ही सद़ित को नहीं वान दभे बहुत सर सामय अच्छा आप को साइब है और है एक शिखते हैं सकते हैं Those Parade अगर बड़ों को इसको लेना चाहते है। विल में अगर बच्छों को देना चाहते हैं तो आप बैसे बिना बक्टर की को आगरे बिना बच्छों को इसे नहीं दें। यह बड़े अगर खाएंगे तो ज़्यादा सही है बज्चों को किसी भी तरह की दवाई आप बिना डॉक्टर की सला से नहीं दे और आप भी डॉक्टर की सला से लेंगे तो अच्छा होगा मैं आपको सिर्फ यहाँ पर इसका रिव्यू दे रही हूँ तो फ्रेंड्स यह है अबाट इंडिया कंपनी की और यह है एंटी साइट एंटी गैस टैबलेट जो की आपको क्विक रिलीफ दिलाती है इसमें आपको 15 टैबलेट मिलती है मैंने यहाँ पर 10 टैबलेट ली है 15 टैबलेट आपको मिल जाएगी और 15 रुपे में आपको मिल ज वह यही हो सकती है क्योंकि इसे सथी कोई क्यास की आपको मैडिसीन मिलेगी नहीं मार्केट में तो ये बहुत ही जादा अच्छी गैस की दवाइ मानी चाती है डाइजीन की सिरप्स प्याते है और डाइजीन की टेबलेट तो अगर आपको मेरा ये रिव्यू पसंद आया है और आपको भी अगर गैस की प्रॉब्लम है तो आप अपने डॉक्टर की सला से इस डाइजिन टैबलेट को ले सकते हैं तो फ्रेंड्स ये था मेरा एक छोटा सा रिव्यू इस डाइजिन टैबलेट के बारे में आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करीजे इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक दे दीजे और हो सके तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी जरूर शेयर कीजे ताकि उनको भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम हो तो उ को भी थाल्प हो सके थान्स को वाच्चिंग थान्स को वाच्चिंग